हाली में आप देखें कि तिंदूओं की संख्या 2018 रिपोर्ट जारी की गई है तो इससे सम्मदित जो भी मत्पूर आपके तत्त होंगे उन पर भी हम लोग बात कर लेती हैं क्योंकि आप देखें कि करीबार आपकी डारेक्ट प्रिच्छा या फिर वंडे एक्जाम में डारे रिपोर्ट जारी कौन करता है किस राज में कितना इतिन हुए हैं इस तरह कि कुष्छन भी कई बात मुच लेता है इससे पहले आप लोगोंने देखा होगा कि बागों की संख्या को लेकर भी जनगरना हुई थी और आपने देखा है कि 2018 में के हिसाब से हुई थी और इसमे यानि कि 2226 ती यानि कि आप देखेंगे 33 फीस्ती का इजहापा हुआ है 2014 और 2018 की वीज ठीक है इसमें से अगर आप से पूचे आपके राज्यों की बात तो बिहार में 31 उत्तराखंड में 442 उत्तरपिदेश में 173 आंध्यपिदेश में देखेंगे आप लोग 48 तेलंगाना में 26, 36 कड में 29, माप करिए 19, जारखंड में 5, मद्धपिदेश में सबसे जानदा है कितनी हैं 526, माराष्ट में 312, उडीशा में 28, राजिस्थान में 29, घुआ में 3, करनाटक में 524, केरल में 190, तमिल लाणुं में 264, अउड़ाचल पिदेश में 29, और असम में 190, अपने अउड़ाई की बात करूँ, तो मद्धपिदेश को टाइगर पिदेश भी कहते हैं आप लोग, इसलिए कहते हैं क्योंकि सबसे जानदा हुआ पा एन लोग पायाजाती है, देखी ये बात की बात करें, न तो इस तरह दिखता है और तिनुग किस्ति 2018 नामक रिपोर्ट जारी की गई है इस रेपोर्ट की अनुसर भारत में तिन्वों की आबादी में वर्स दोजार 14 से अब तक 054 की विद्धी हुई है बागों की संख्या में आपने 37 présent की विद्दी है लेके इन तिन्वों इस रिपोर्ट को कौन तैयार करता है परियावन बन और जलवाईव परिवतन मंतराला है जो आपका वही इस रिपोर्ट को तैयार करता है तिन्दुगों की अनुमानित आबादी वर्स 2014 में लगबग आप देखेंगे आठ अजारती जो बढ़कर 12,852 हो चुकी है कितनी 12,852 तिन्दुगों में सरवादी कावादी आप देखेंगे मद्दपिदेश में 3421 है इसके बाद करनाटक में आपकी 1763 है मापकरिए 1783 और महराष्ट में आपकी 19,000 मापकरिए 19,000 नहीं होगी यह आपकी होगी 909 के करीए इस संदर में दूसरे और तीसरे स्थान पर है ठीक है मद्दपिदेश पहले नमबर पर आपका उसके बाद करनाटक 1783 के बाद दूसरे नमबर पर और 909 होगी इस तीसरे नमबर पर आपका छेत्वार विवरेंड की बात करें तो मद्द भारत और पूर्वी घार्ट में तिन्वों की संख्या सरवादी 8,077 पश्मी घार्ट मे की बात करें तो यह 1223 है अगर पूर्वत्तर पहाड़ियों में तिन्वों की कुल संख्या की बात करें तो 141 है ठीक है रेपोर्ट के अनुसा तिन्वों के निवास छेत में पिछले 100 से 125 बरसों में अत्य दिक कमी आई है जबकि तिन्वों की अनुमाले संख्या में विद् पेड़ी पेड़ दिखाए देते थे आज आप घर से दूर-दूर दगाफोसाप दिखाए देगां तीक काई बार आप देखते हैं कि जो टाइगर है या पर कोई भी हाथी हो या कोई भी इसटरे का पसुकह से जंगल से हमारे तरफ आच चुका है, नहीं, फिर साही साफ ह हम लोगों ने उनके घर में प्रवेश कर लिया है जब उनके घर में प्रवेश करें नहीं तो इसलिए देखते हैं आप लोग की हमारे तरफ वो दोड रहे हैं गर्णाव में प्यूक्त की गई तकनीक की बात करें तो camera tap का उपयोग किया गया है सैटेलाइट इमेजिंग का उपयोग किया गया है भारती बनेजीब संस्थान और राष्टी बाग सरक्षन प्राधीकन द्वारा फिल्ड कारवी किया गया है अब आप समझें यह जंगल इतने बड़े जंगल है वहां जाके एक एक गने की एक यह भाग है तो आज कल क्या किया जाता है कि camera tap या पर सैटेलाइट के द्वारा सब कुछ जान दिया जाता है अब आप देखने होंगे कि फसल की बात होती है कि फसल कहां कितनी हुई है हमारे देश में कितना फौन सा फसल हुआ है तो यहां हर कोई जाके गाउं गाउं तो यह चेक नहीं करेगा इसलिए सैटेलाइट या camera इस तरह के उप्योब करके बता दिया जाता है सी में दायरे की बात करें तो इस गड़ना को फ्रोजेक्ट टाइगर के तहित के वल बाग आवादी वाले चित्रों में संचालित किया गया है जबकि तिनों की उपस्तेती सर्म व्याकी है तिनुए अन्य किरसी चेत्रों जैसे गैर बनों चाय और खोफी के बगान उत्तरपुरु के अधिकांस हिस्सों में भी पाय जाते हैं लेकिन इन चेत्रों को गड़ना में सामिल नहीं किया गया है और तिनुए के लिए खद्रे की बात करने तो बनों के विखंडन के साथ साथ बनों की गुडवत्ता में गरावट से निवास इस्तान की चती होती है मानों और तिनुए के मद्द संगर्स भी आय देनों देखने को मिली है और अवैद सिकार और प्राक्तिक इस सिकार इस्तान जहां आवे पर एस सिकार कर सकते हैं की चती हुई है सीधा से कहने की आप देखेंगी किमानी और तिनों के भी संगर इसमें आप देखते होंगे किमानी उनकी मार देता है इसे पर इसके कारण भी इनकी संख्या में गिरावट देखने को मिल सकते हैं या इने खत्रा हो सकता है और प्राक्टिक सिकार की बात करें तो ये खाना तो कहीं से उपलब देखने होगा ये किसी और पसु या कोई भी हूँ आपका जीप उसका एक तरह से सिकाल तो करेंगे तो उनकी संख्या में अगर गिरावट होती है तो असर इनकी संख्या पर भी पड़ेगा अब वैसा ही है कि आप समझे कि आपके लिए खाना कम और उपलब दो ग्यहूं कम तो आप देखेंगे आने वाले समय में जहन संख्या की भी गिरने लगेगी कि जब खाने के लिए नह किया गया है और बनने जीवों और बनस्पतियों की लुप्त प्राय प्रजातियों में अंतराश्टी ब्यापार पर कन्वेंशन के अंतरगत इसे परीशिष्ट एक में सामिल किया गया है तो आप देखेंगे सिटीज का परीशिष्ट फष्ट इसमें उन प्रजातियों को स आपको जेल भी हो सकते हैं आर्थिक दंड भी लगाया जाएगा एक और भारती बंद जीप संस्थान के बारे में कई बार पूंच लेता है आपका तो भारती बन्यजीव संस्थान केंद्रिय पर्यावंट बन और जलवाईव परिवर्तन मंतरा लेके देख सुतंत निकाय है इसके गठन की बात करें स्थापना की तो 1982 में इसकी स्थापना की गी थी और इसका आपको मुख्याले देखने को मिलेगा देहरादूं के चंदवनी में अवस्थे थे इस संस्थान द्वारा लोप्त प्राइब जीवों जबिवित्ता वन्यजीव नीदी जबिकास और जलवाईव परिवतन जैसे चेत्रों में सोथ कारिक्रमों का संचालन किया जाता है अब बात करें राश्टी ये बाग संरक्षन पराधिकर परियावन बंग और जलवाईव परिवतन की तहत एक बैधानिक निकाय सांविदिक निकाय इसका गठन टाइगर टास्क पोस्ट की से फारिश्टों पर सन 2005 में किया गया था नहीं 2006 में बननजीव सरक्षन अदिनियम 1972 के प्रावधानों में संसुधन कर बाग सरक्षन प्र प्रादीकंड की फइली वेठक नवंबर 2006 में भी थी तो यह ही आपकी जो भी तिनों की संख्या रही है और बनजीव संस्थान जो भी है राष्टी बाग सरक्षर प्रादीकंड जो भी है इन्हें किस सूची में रखा गया है इसी तरह के questions आपके पूंचे जा सकते हैं ठी